नमस्कार, मैं ऋतिक नायक, आप देख रहे हैं SMS NEWS. महामहिम राज्यपाल मंगूभाई पटेल आज झाबुआ पहुँचे। झाबुआ पहुँच कलेक्ट्रेट आए, जहाँ पर गार्डन में उन्होंने पौधारोपण किया। ये गार्डन इस तरीके से सजाया गया था जैसा पहले कभी नहीं था। गार्डन को हाथों हाथ पेंट किया गया, साफ सफाई की गई, अन्य चीजें की गई, जैसे कि वहाँ पर जाली लगाई गई। मानो कलेक्ट्रेट गार्डन आज अलग ही लग रहा था। इसके अलावा झाबुआ की सड़कें भी आज ऐसी चमक रही थी, ऐसी रिपेयर्ड थी जैसे ये झाबुआ नहीं बल्कि कोई बड़ी सिटी या स्मार्ट सिटी हो जहाँ की सड़कें लबालब चकाचक रही हो। आपको बता दें कि राज्यपाल के आने की तैयारियाँ एक हफ्ते पहले से शुरू हो चुकी थी। इन तैयारियों में झाबुआ की सड़कों को साफ किया गया, जहाँ पर गड्ढे थे उन्हें रिपेयर किया गया। ये चीजें अच्छी हैं, लेकिन क्या ये सिर्फ तभी होना चाहिए जब प्रशासनिक अधिकारी आते हैं, जब नेता आते हैं? बाकी आम आदमी की कोई सुध लेने वाला नहीं होता है। आपको बताएँ कि इन रोडों के गड्ढों से लोग काफी लंबे समय से परेशान थे, शिकायतें होती है, कंप्लेन होती है, लेकिन कोई ध्यान नहीं देता। लेकिन जैसे ही पता चलता है कि राज्यपाल आने वाले हैं, प्रशासन अलर्ट होता है, प्रशासन पूरी तरीके से जुट जाता है और एक हफ्ते के अंदर झाबुआ जिले को गड्ढे से मुक्त कर देता है। काफी अच्छी बात है, लोगों को राहत मिली, लेकिन क्या ये काम नेताओं के आने के पहले या किसी प्रशासनिक अधिकारी के, प्रशासनिक अधिकारी के आने से पहले हो सकता था, या सिर्फ प्रशासन प्रशासन को दिखावा करने में ही लगा रहेगा? उसके अलावा कलेक्टर गार्डन की बात करें तो कलेक्टर गार्डन में भी यही देखने को मिला कि किस तरीके से राज्यपाल के आने पर उसे इस तरीके से सजाया गया, उस तरीके से साफ किया गया जैसे कि मानिए कोई त्यौहार हो। तो क्या सिर्फ और सिर्फ नेताओं की खातिरदारी के लिए ही प्रशासन ने सब कुछ किया? आम जनता के प्रति उनकी कोई संवेदनशीलता नहीं है, कोई फर्ज नहीं है। इसके अलावा राज्यपाल महोदय भी आए, उन्होंने एक पौधारोपण किया, उसके बाद सीधे शिवगंगा के लिए निकल गए। आपको बता दें कि झाबुआ एक अनुसूचित क्षेत्र है जहां पर national commission for scheduled tribes होता है और उसकी रिपोर्ट राज्यपाल को हर साल राष्ट्रपति को भेजनी होती है, जिसमें बताया जाता है कि जो फंड आता है आगे से या जो आ, सरकार खर्चा करती है पिछड़े समाज के लिए या कहे आदिवासी समाज के लिए, दलित समाज के लिए, उसमें कितना काम असल में हुआ है, कितने डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स हुए हैं, उन सब की समीक्षा करके ये रिपोर्ट जो है राज्यपाल को राष्ट्रपति को भेजनी होती है। तो ऐसे में राज्यपाल को अलग-अलग जगह जाना होता है, रियलिटी करनी होती है कि असल में कितना काम हुआ है, सामाजिक संगठनों से बात करनी होती है। लेकिन राज्यपाल केवल शिवगंगा जा रहे हैं, जहां पर वो दो तालाबों के काम को देखेंगे और वहां से सीधा अपना प्रोग्राम लेकर चंद्रशेखर आजाद नगर भाभरा कुटिया पर चले जाएंगे, जहां से उनका आगे का कार्यक्रम रहने वाला है। तो इसमें भी राज्यपाल को लेकर भी सवाल हो रहे हैं कि आखिर क्या इस तरीके से वे इस आदिवासी क्षेत्र के विकास की हकीकत जान पाएंगे? क्या उन्हें पता चल पाएगा कि पेसा एक्ट कानून हो या दूसरे आदिवासी समाज के लिए जो कानून बने हैं वे लागू हो रहे हैं? और एक तरीके से दौरा प्रशासनिक रहा या राजनीतिक रहा, इसको लेकर भी कई तरीके की बातें उठ रही हैं, जो हो सकता है आने वाले दिनों में आप देखें कि इसको लेकर बवाल मचे या कुछ हलचल हो।
तो राज्यपाल का यह दौरा कुल मिलाकर के अभी तक पहला दिन है और पहले दिन में ही काफ़ी चीज़ें ऊपर नीचे हो रही हैं। कलेक्ट्रेट में भी जो पौधा लगाया गया उसमें भी किसी ने कटाक्ष करते हुए बताया कि वहाँ पर फूलों की वो प्रजाति लगाई गई है, गुलाब की वो प्रजाति लगाई गई है जो एक रात में ही खिल गई, एक ही रात में उग गई और अगले दिन खिल भी गई। तो कुल मिलाकर के ये कटाक्ष है, कुल मिलाकर ये आरोप प्रत्यारोप है, कई चीज़ें हैं, बातें निकल कर आ रही हैं। लेकिन राज्यपाल के इस के आगमन से झाबुआ को कुछ फायदा हुआ जरूर है, वो ये कि सड़कें सुधर गई है, धूल जो मिट्टी और उड़ रही थी वो गायब हो गई है, व्यवस्थित ट्रैफिक हो गया है। वरना ट्रैफिक आप झाबुआ का जानते हैं किस तरीके का होता है, ट्रैफिक से लोग परेशान होते हैं, गाय आवारा पशु से परेशान होते हैं, लेकिन सब कुछ दो दिन तीन दिन के अंदर साफ हो गया। तो उम्मीद करते हैं कि प्रशासन महामहिम राज्यपाल के जाने के बाद भी इसी तरीके से साफ सफाई में लगा रहे, या कह सकते हैं कि ये अपनी अपनी बजाते रहेंगे, सिर्फ प्रशासन अधिकारियों के सामने अपना दिखावा करते रहेंगे और जनता जो है इसी तरीके से पिसती रहेगी। जनता सिर्फ ये सोच सकती है कि कोई अधिकारी आए, कोई बड़ा नेता आए, तभी उन्हें इस चीज़ से राहत मिल सकती है। आगे देखना होगा, राज्यपाल दो दिन के लिए और यहाँ पर है, एक दिन अलीराजपुर और वापस पेटलावद आएंगे, वहाँ क्या होता है। लेकिन आपको बता दें कि आज राज्यपाल ने पौधारोपण करने के बाद शिवगंगा जाकर वहां पर लोगों से बातचीत की, उनके तालाब के विकास कार्यों को देखा, लेकिन अन्य चीज़ें भी हो सकती थी जो इस आदिवासी इलाके में है, जैसे कि चिकल सिकल सेल की बीमारी है, उसकी भी रिपोर्ट ली, ऑडिट लिया, लेकिन जमीनी स्तर पर उन्होंने क्या पता किया है, अन्य बीमारियों के बारे में, अन्य समस्याओं के बारे में क्या पता करा है, देखना होगा। फिलहाल आपको क्या लगता है राज्यपाल के इस दौरे को लेकर, आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले, ताकि ऐसी सारी खबरें हम आप तक पहुंचाते रहे। धन्यवाद।